लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। महाराष्ट्र सरकार ने NaviMumbaiAirport को दिबा पाटिल साहब का नाम देने के लिए भरोसा दिलाया था, लेकिन चार महीने हो गए हैं, कोई इस पर सकारात्मक निर्णय नहीं हुआ और इसीलिए DibaPatilAirport समन्वय समिति ने फिर से आंदोलन करने की तैयारी कर ली। इस वक्त हमारे साथ कोर मेंबर जो समन्वय समिति है उसके प्रशांत ठाकुर साहब हैं। सर, अभी क्या, क्या स्टेटस है उसका? सरकार ने जो वादा किया था, सिडको ने जो प्रॉमिस किया था कि नया प्रस्ताव बनाया जाएगा, अभी क्या स्टेटस है उसका?
NaviMumbaiAirport को दिबा पाटिल साहब का नाम दिया जाए, इसके लिए यहाँ के सारे प्रकल्पग्रस्तों ने आ, अपने सारे पॉलिटिकल और ये सारे छोड़ के आ, इसके लिए सहमति जताई है। अब बस सरकार से उम्मीद है कि इसके ऊपर निर्णय लिया जाए। आ, सिडको ने जो निर्णय लिया उसके खिलाफ जो आंदोलन खड़े हुए यहाँ की जनता ने देखा है, महाराष्ट्र की जनता ने या फिर देश की जनता ने इसको देखा हुआ है। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि जिस क्षेत्र से दिबा पाटिल जी का की जो जन्मभूमि है, कर्मभूमि है, उस क्षेत्र में उनका नाम दिया जाए। सिडको का जो रिजोल्यूशन है उसको अभी तक कैंसिल नहीं किया गया है, पर इतना हमें ये ज़रूर खुशी है इस बात की कि स्टेट गवर्नमेंट ने ये सारा एजिटेशन देखते हुए आगे ना बढ़ने का निर्णय लिया है। उन्होंने वो जाहिर नहीं किया है, पर उसके ऊपर कोई अमल नहीं किया है। आने वाले समय में ये सिडको, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, इनको बार-बार ये याद दिलाना और उसी के साथ-साथ यहाँ के कुल मिला के जो PAPs हैं इनके अलग-अलग इश्यूज जो आज कहीं ना कहीं पेंडिंग है, सालों से पेंडिंग है, इनके ऊपर चर्चा हो। इसके लिए जो यहाँ के जो भूमिपुत्र हैं इनकी एक परिषद आने वाले तेरह जनवरी को NaviMumbaiAirport के क्षेत्र में हम लोग उसका आयोजन करने वाले हैं। उसकी तैयारियां सात दिसंबर से नवी मुंबई से शुरू हो रही है। अलग-अलग ज़िलों के अलग-अलग इश्यूज़, उसकी तैयारी की मीटिंग होगी, मेलावा होगा और उसके माध्यम से परिषद जो होगी इसमें उन सारे को रिप्रेजेंट किया जाएगा। हमारे अध्यक्ष आदरणीय दशरथ दादा पाटिल जी के साथ में हमारी चर्चा हुई है और उन्होंने कहा है कि ऐसे अलग-अलग जगह पर मेलावा लेके फिर ये परिषद ली जाए और इन परिषद के माध्यम से जो मुद्दे उठाए जाएंगे स्टेट गवर्नमेंट को ये सारे मुद्दे सॉल्व करने के लिए हम लोग उनके पास मीटिंग मांगेंगे और अगर वो मीटिंग ना दी जाए तो हमको और ज़्यादा गंभीर कदम उठाना पड़ेगा।
जैसा कि सर एक भरोसा दिलाया गया था केंद्रीय सरकार की तरफ से कि भाई इसमें पहल की जाएगी, यहाँ का शिष्टमंडल केंद्रीय विमानन मंत्रालय ज्योतिरादित्य सिंधिया जी से भी मिला था और उस वक्त भरोसा दिलाया गया था कि प्रस्ताव बहुत जल्द ही सिडको द्वारा तैयार किया गया, राज्य सरकार को उन्होंने निर्देश दिया था। अभी तक इस पे कोई ठोस निर्णय नहीं लिया जा रहा है, तो आपको लगता है क्या कि राज्य सरकार अभी अपनी जिद पर अड़ी हुई है और दिबा पाटिल की बजाय बाला साहब ठाकरे का नाम देना चाहती है?
जो प्रोसेस है इस प्रोसेस के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट राज्य सरकार को कोई आदेश नहीं दे सकती, पर राज्य सरकार के माध्यम से जो प्रस्ताव दिया जाएगा उसके ऊपर काम करना, सोच विचार करना, ये उनके हाथ में है। राज्य सरकार फिलहाल चुप बैठी हुई है और इसके लिए हम चाहते हैं कि PAPs के अलग-अलग इशू हैं, इनके ऊपर भी काम करें। और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कि जिस, जिस इशू की वजह से सारे लोग इकट्ठा आए हैं, ये दिबा पाटिल जी का नाम देना, ये हमारी अस्मिता का विषय बन चुका है। इसके ऊपर हम कायम हैं और इसके लिए राज्य सरकार के साथ में डायलॉग करना, राज्य सरकार को अलग-अलग माध्यमों से इस निर्णय को आने के लिए बाध्य करना, इसके लिए हम काम करते रहेंगे।
16 अगस्त को जब 24 जून का आंदोलन हुआ तो उस वक्त 16 अगस्त की एक अल्टीमेटम दी गई, दी, दिया गया था कि अगर उस 15 अगस्त से पहले राज्य सरकार नामकरण का, नामकरण की घोषणा नहीं करती है तो एयरपोर्ट का काम बंद आंदोलन किया जाएगा। लेकिन उसी बीच में एयरपोर्ट के नए कार्यों का शुभारंभ भी हो गया और आज भी वो जो निर्णय है उसी तरह से पेंडिंग है। आपको नहीं लगता कि अगर 16 अगस्त को काम बंद आंदोलन हुआ होता तो शायद राज्य सरकार को मजबूरन झुकना पड़ता और सिडको को झुकना पड़ता?
ऐसा है कि 16 अगस्त को आंदोलन करने के लिए हमने पूरी तैयारियां कर ली थी, पर उसी के साथ-साथ <clears throat> 10 जून, 24 जून ये दो दिन को जो हमने आंदोलन किए, फिर 9 अगस्त को हमने मशाल मोर्चा निकाला। ये सारे आंदोलनों के केसेस अलग-अलग जगह पर PAPs के ऊपर थोपे गए। आ, चाहे 10 जून का आंदोलन हो, 24 जून का आंदोलन हो, ये करने के लिए मना किया गया। आ, सारे लोगों की आ, जो ताकत थी उस ताकत की वजह से आंदोलन हमने कर लिए, भले केसेस हो, पर उसके आगे और आंदोलन हम लोग करने जाते तो अलग-अलग केसेस के माध्यम से पुलिस आंदोलनकर्ताओं को जकड़ लेती और साथ-साथ कोविड के वजह से ये आंदोलन करने के ऊपर मना थी, तो कोविड ख़त्म नहीं हो चुका था अगस्त के समय पे। अभी हम लोग देख रहे हैं फिर एक बार ओमाइक्रॉन जैसा एक नया विषाणु आया है और उसके चलते फिर कोई निर्बंध लागू हो, ऐसी आसार बताए जा रहे हैं। तो ऐसे में 16 जून का आंदोलन हमने इसके लिए रोका कि एक तरफ केंद्र सरकार ने कहा कि स्टेट गवर्नमेंट हमारे पास कुछ भी सोचे, हम PAPs के मांग को सोचेंगे, उसके ऊपर अमल करेंगे। तो ये एक भरोसा हम, हमको लगा। कपिल पाटिल जी के नेतृत्व में हमने जो शिष्टमंडल लेके गए थे कि स्टेट गवर्नमेंट अगर हमारे ऊपर अनदेखी करती है फिर भी सेंट्रल गवर्नमेंट उसको तुरंत पास करने के लिए पहल नहीं करेगी। तो ये एक भरोसा था। और जब तक एयरपोर्ट पूरी तरीके से तैयार नहीं होता तब तक सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि इसके ऊपर क्यों सोचा जाए, तो स्टेट गवर्नमेंट ना रिजोल्यूशन पास किया है ना उसको आगे भेजा है। तो ऐसे में रुकना उस वक्त लाजमी था। अब हम लोग जो कर रहे हैं ये परिषद है, ये परिषद के माध्यम से अन्य इश्यूज हमारे जो हैं जो PAPs को खलते हैं, भूमिपुत्रों को के मन में काफ़ी बड़ा विद्रोह है कि सत्ता के माध्यम से ये इश्यूज़ के ऊपर ध्यान ध्यान क्यों नहीं दिया जाता। तो ऐसे ऐसे इश्यूज़ को एड्रेस करने के लिए हमने परिषद का आयोजन किया है। आने वाले समय में जो कदम हमें उठाना ज़रूरत लगे, ज़रूरतमंद लगे, वो इश्यूज़ को लेकर हम आगे बढ़ेंगे।
आखिरी सवाल सर, सिडको एमडी ने अभी हाल ही में दो दिन पहले एक ट्वीट किया था, उसमें उन्होंने क्लियर तौर पर इंडिकेट किया इस बात को कि दिसंबर 2014 से पहले NaviMumbaiAirport बनकर तैयार, 2024 से पहले एयरपोर्ट बनकर तैयार नहीं होगा। तो जाहिर सी बात है कि अभी तीन साल इसमें और लगने वाला है। तो आपको लगता है कि सिडको कहीं ना कहीं इस, इस जो मुद्दे को टालना चाहती है कि जो ये ट्वीट किया गया इसके पीछे कुछ इस तरह की रणनीति है क्या सिडको की?
मैं सिडको के कार्यक्षमता के बारे में अगर बताना चाहूँ तो बहुत सारी खामियां आज सिडको के कारोबार में कारोबार में हमको दिखाई पड़ती है। पर एयरपोर्ट जो है, ये एयरपोर्ट का निर्माण, क्योंकि जो PAPs है इन लोग को एश्योर किया गया है इतने समय में शुरू होगा, उससे रिलेटेड जॉब्स होंगे, बाकी सारे हैं, ये मिलने चाहिए। तो एयरपोर्ट का निर्माण जल्दी होना चाहिए। इसके लिए <clears throat> स्टेट गवर्नमेंट का सिडको का पैसा लगा है। आने वाले समय में आ, उसके लिए जिन्होंने जिन्होंने अपना स्टेक होल्डर्स करके अपनी ज़मीन दी, अपने घर उसके लिए दिए, तो इन सारे लोगों का कुछ ना कुछ तो वहाँ पे पूंजी या कुछ लगा हुआ है। तो ऐसे में एयरपोर्ट जल्दी से जल्दी निर्माण होना चाहिए। 2024 की जो बात कर रहे हैं, अब तक उसका प्राइम काम जो करना है वो करना था जीवीके ने, आबादानी को करना है, अभी तक शुरू नहीं हो पाया है। तो काम शुरू ही जो हो नहीं पाया है वो कब ख़त्म होगा मुझे पता नहीं। 2024 को बात करें, मैं शुभकामनाएं देना चाहता हूँ जल्द से जल्द पूरा हो, ताकि ये सारे लोग जो बहुत आस लगा के बैठे हैं इस एयरपोर्ट के निर्माण होने में, ये काम जल्द से जल्द पूरा हो पाए।
किस तरह की तैयारी रहेगी अगर ये तीन सालों तक अगर इस मुद्दे को खींचा जाता है और आगे किया जाता है, तो किस तरह की तैयारी समन्वय समिति की रहेगी?
ये समन्वय समिति बार-बार एक साथ बैठकर इस मुद्दे पर चर्चा कर रही है। हम अपने मुद्दे को कहीं भी पीछे ना छोड़ते हुए हम इसको आ, जितना हो सके उतना स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट तक पहुंचाते रहे और उसके माध्यम से जब ये स्टेज आ जाएगी कि एयरपोर्ट अब निर्माणाधीन अवस्था में है, उस वक्त ये इसमें कहीं भी हमारा मुद्दा पीछे ना छूटे, इसके लिए हम पूरा ध्यान दे रहे हैं।
बहुत बहुत थैंक यू सर. जैसा कि आपने देखा कि कहीं ना कहीं समन्वय समिति इस बात को लेकर गंभीर है कि अगर सिडको या राज्य सरकार इस मुद्दे को और आगे ढकेलना चाहती है तो उसे उसे वो बर्दाश्त नहीं करेंगे और कहीं ना कहीं जो दिबा पाटिल साहब का नाम है नवी मुंबई इन्टरनेशनल एयरपोर्ट पर देने के लिए वो प्रयास और प्रयत्न जारी रहेगा। कैमरामैन रविचंद के साथ मैं Sudhir Sharma, TV1 India, Navi Mumbai.